Hello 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 dear students, welcome back. तो आज का टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बार फिर से याद दिला देना चाहती हूँ कि जैसे आप ऑलरेडी जानते हैं, मैं और अजय सर हमने Unacademy प्लेटफॉर्म पर महाराष्ट्र स्टूडेंट्स के लिए, महाराष्ट्र बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए पढ़ाना स्टार्ट कर दिया है। Unacademy ने महाराष्ट्र बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए स्पेसिफिकली एक नया चैनल स्टार्ट किया है, जहां पर आपका पूरा का पूरा बोर्ड सिलेबस कंप्लीट करने की बेस्ट तरीके से हम पूरी कोशिश करेंगे। आपको पता है कि हमारे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट का क्वालिटी एजुकेशन। फ्री में आपको बेस्ट क्वालिटी कंटेंट देने की रिस्पॉन्सिबिलिटी हम उठाते हैं और इसीलिए हमने Unacademy प्लेटफॉर्म के साथ काम करना स्टार्ट किया है, क्योंकि उन्होंने महाराष्ट्र स्टूडेंट्स को हेल्प करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है। तो Unacademy प्लेटफॉर्म पर हम लाइव लेक्चर तो लेते ही हैं, मतलब हमारे यूट्यूब पर फ्री लेक्चर्स तो होते ही हैं, यूट्यूब के साथ-साथ हमारे उनके ऐप पर स्पेशल क्लासेस भी होते हैं, स्पेशल लाइव क्लासेस भी होते हैं, जो कि एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट होते हैं। और अगर आपको वाईटी लेक्चर्स यानी यूट्यूब के फ्री लेक्चर्स अच्छे लगे, स्पेशल क्लासेस के फ्री लेक्चर्स अच्छे लगे, तो डेफिनेटली आप वाईटी का प्लस यानी Unacademy का प्लस Subscription ले सकते हो। प्लस Subscription की सारी डिटेल, सारी इंफॉर्मेशन आपको हम अपने लेक्चर्स के टाइम पर बताते रहते हैं। आपको मैं बस एक ही चीज बोलूंगी कि आपको यहाँ वहाँ दाएं बाएं घूमने की कोई जरूरत नहीं है, ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। अगर आप चाहते हैं कि आप बेस्ट परफॉर्म करें अपने एग्जाम में, तो जुड़े रहिए Anjali Ma'am के साथ और आ जाइए साथ में मिलकर Unacademy प्लेटफॉर्म के साथ आपके एग्जाम्स में एक्सेल करेंगे और टॉप करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। ऑलराइट, तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने excretion and Osmoregulation के बाद। मुझे पता है बहुत दिन से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पा रही थी, लेकिन कोई बात नहीं, अब आपको कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट कंटिन्यूअस तरीके से देने की पूरी फुल फ्लेज में तैयारी हो जाए। तो देखो यहाँ पर आपको एक बॉक्स दिया गया है। हमने पिछली बार अपना टॉपिक ऑलवेज रिमेंबर तक, मतलब हमने different types of excretion, different modes of excretion पढ़ा था कि चार अलग-अलग टाइप के मोड ऑफ excretion कौन से होते हैं, अमोनोटेलिज्म, यूरियोटेलिज्म, यूरिकोटेलिज्म, गुआनोटेलिज्म, ये सब हमने पढ़ लिया था। अब आज हमको एक स्पेसिफिक Excretory प्रोडक्ट के बारे में पढ़ना है, अलग-अलग एनिमल्स किस तरीके से एक्सक्रीट करते हैं उसके बारे में पढ़ना है। तो आपके टेक्स्ट बुक में एक बड़ा ही ब्यूटीफुल सा रिपोर्ट दिया गया है, ठीक है। अभी से आपको एक मतलब एक अंदाजा दिया गया है कि डॉक्टर्स अपना रिपोर्ट कैसे बनाते हैं। तो चलो देखते हैं, ऑब्जर्व एंड डिस्कस बोला है, तो मैं टीचर हूँ, आप स्टूडेंट हैं, हम मिलकर डिस्कस करेंगे। तो these are the blood reports of patients undergoing investigations for kidney function. समझो किसी पर्टिकुलर डायग्नोस्टिक लैब में कोई दो पेशेंट गए हैं और उनका किडनी फंक्शंस हमको चेक करना है।
What is creatinine? सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए what is creatinine. इसके बारे में आगे हमको डेफिनेशन दिया गया है। देखो इधर पे what is creatinine? It is produced from the catabolism of creatinine phosphate during muscle contraction. मैं बताऊंगी, बिल्कुल टेंशन मत लो, मैं आपको बताऊंगी क्रिएटिनिन कौन सी चिड़िया का नाम है, ठीक है। तो देखो इधर पे what is your observation and opinion about the findings. सबसे पहले आपको पता करना है what is creatinine. So creatinine is a metabolic waste product. ये एक ऐसे टाइप का मेटाबॉलिक वेस्ट है जो मसल कॉन्ट्रैक्शन के वजह से प्रोड्यूस होता है। एक टाइप का अमीनो एसिड है। Creatinine is a type of amino acid which is produced because of muscle contractions. समझ में आया what is creatinine? It is a type of amino acid which is produced after excess muscle contraction activity. जब आप एक्सरसाइज करते हो, फिजिकल वर्कआउट करके आते हो, तो जो आपके बॉडी में एक्सेस अमीनो एसिड बनता है उसका एक टाइप है क्रिएटिनिन। तो आपको क्रिएटिनिन के बारे में कुछ फाइंडिंग्स देखने के लिए बोली गई हैं। And why is it used as an index of kidney function? अब क्रिएटिनिन का लेवल कम हो या ज्यादा हो, उससे किडनी के फंक्शन पे क्या असर पड़ेगा? असर पड़ेगा। तो क्या असर पड़ेगा, चलो सब डिस्कस करेंगे। सबसे पहले कोई पेशेंट ए है, ठीक है, पैथोलॉजी रिपोर्ट हमको निकालनी है, तो यहाँ पर आप उसका रजिस्ट्रेशन नंबर लिखोगे zero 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 one, आप कुछ भी लिख सकते हो, one two three four five, आपको जो रजिस्ट्रेशन नंबर लिखना है, patient number one, patient number two, जो भी है। डॉक्टर का नाम यहाँ पर आएगा, तो समझो आपने डॉक्टर का नाम लिख दिया डॉक्टर Anjali Patel, ठीक है, यहाँ पर मैं अपना नाम लिख देती हूँ, आप अपना नाम लिख सकते हैं, मतलब बेसिकली यहाँ पर रजिस्टर्ड डॉक्टर का नाम आता है। फिर जिस डेट पे आप ये चेकअप करवा रहे हो वो डेट आ जाएगी, तो समझो यहाँ पर हम लिख देते हैं नाइनटीन जुलाई टू थाउजेंड ट्वेंटी वन। उसके बाद पेशेंट का नाम आएगा, तो चलो पेशेंट का नाम लिख देते हैं मिस्टर अजय, ओके, और एज लिख देते हैं ट्वेंटी थ्री। मेल है कि फीमेल है, चलो मेल लिख देते हैं। और रेफरेंस किसने दिया है, तो रेफरेंस डॉक्टर कौन है, चलो रेफरेंस डॉक्टर में हम लिख देते हैं एक्स वाई जेड, ओके, मतलब आपके फैमिली डॉक्टर ने आपका चेकअप करने के लिए किसी और लैब में आपको भेजा है, तो आपके जो फैमिली डॉक्टर है वो रेफरेंस डॉक्टर हो जाएंगे, और जो डॉक्टर आपका रिपोर्ट टेस्ट करेंगे वो उन डॉक्टर का नाम यहाँ पर आएगा, ओके, ऑल राइट। अब देखो, अब आपका ब्लड टेस्ट किया गया, तो ब्लड टेस्ट के रिजल्ट में क्या आता है, आपका जो क्रिएटिनिन लेवल है आपके ब्लड में जो क्रिएटिनिन लेवल है वो वन पॉइंट नाइन टू के लेवल में दिखाई दे रहा है। और मेल का नॉर्मल वैल्यूज कितना होना चाहिए, आपको नॉर्मल वैल्यूज भी दी गई हैं और आपके ब्लड की वैल्यू भी दी गई है। मेल्स में नॉर्मल वैल्यू कितनी देखी गई है, जीरो पॉइंट सिक्स से लेकर वन पॉइंट फोर मिलीग्राम्स पर डेसीलीटर, यानी कि वन पॉइंट फोर से कम होना चाहिए और जीरो पॉइंट सिक्स से ज्यादा होना चाहिए। और फीमेल्स में कितना रेशियो बताया गया है, जीरो पॉइंट सिक्स से वन पॉइंट टू, और इस पेशेंट में तो वन 1.9 यानी कि 0.5 ज्यादा है, यानी कि बहुत ज्यादा क्वांटिटी में क्रिएटिनिन प्रेजेंट है। तो इसका मतलब हम क्या निकाल सकते हैं, क्रिएटिनिन एक टाइप का मेटाबॉलिक वेस्ट प्रोडक्ट है। वेस्ट प्रोडक्ट का काम होता है बॉडी के बाहर चले जाना, लेकिन ये वेस्ट प्रोडक्ट हमको ब्लड में दिखाई दे रहा है क्योंकि हमने यहाँ पर ब्लड का टेस्ट किया है। इसका मतलब किडनी इस वेस्ट प्रोडक्ट को बाहर नहीं निकाल पा रही है, तो इसका मतलब your kidney is malfunctioning. Kidney क्या कर रही है, किडनी इज मैल फंक्शनिंग, यानी कि हमारी जो किडनी है वो प्रॉपरली फंक्शन नहीं कर रही है। तो पेशेंट ए की किडनी प्रॉपर फंक्शन नहीं कर रही है, ये हमारा कंक्लूजन है, ठीक है। अब इसी तरीके से पेशेंट बी का आपको रिपोर्ट निकालना है। समझो यहाँ पर आप रजिस्ट्रेशन नंबर दे दो 2, यहाँ पे डॉक्टर का नाम लिख दो, अब नाम चेंज कर देंगे, ठीक है, डॉक्टर अजय। यहाँ पे डेट डाल दो 29, सेम डेट। यहाँ पे पेशेंट का नाम डाल दो अंजलि, एज डाल दो 25, ओके, ए और फीमेल, और रेफरेंस डॉक्टर में डाल दो एक्स वाई जेड। अभी इनका भी ब्लड टेस्ट किया गया है, लेकिन इनके ब्लड टेस्ट में हमको क्या देखने को मिला, fasting blood sugar. Fasting blood sugar, fasting मतलब क्या होता है, भूखे पेट, एम्प्टी स्टमक, इसको लिख के लो। फास्टिंग मतलब क्या होता है बेटा, भूखे पेट ब्लड का चेकअप कराना। तो जब आपने फास्टिंग ब्लड शुगर किया, यानी जब आपने भूखे पेट अपना पे-, ब्लड का टेस्ट करवाया, तो आपको क्या रिजल्ट देखने को मिल रहा है, 185। 185 क्या है, आपका ब्लड का लेवल है, आपके ब्ल-, मतलब आपके ब्लड में शुगर का लेवल है। नॉर्मल वैल्यू कितना है, 70 से लेकर 110 एम एल पर डेसीलीटर, ओके, 110 से कम होना चाहिए। इधर पे कितना बता रहा है, 185, मतलब बहुत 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 ज्यादा है। केमिकल एग्जामिनेशन ऑफ यूरिन, इधर पे दो टेस्ट किया गया है, पहले ब्लड टेस्ट किया फिर यूरिन टेस्ट किया। तो यूरिन टेस्ट करने पर हमको रिजल्ट क्या देखने को मिल रहा है कि यूरिन में शुगर कितना प्रेजेंट है, डबल पॉजिटिव, यानी कि बहुत ज्यादा प्रेजेंट है। और इसका नॉर्मल वैल्यू आपको इधर दिया गया है, ऊपर की तरफ दिया गया है, तो इधर पे इसका नॉर्मल वैल्यूज नहीं दिया गया है। यानी कि जो शुगर, जो शुगर डाइजेस्ट हो जाना चाहिए था, इंसुलिन ने डाइजेस्ट कर लेना चाहिए था, वो शुगर डाइजेस्ट नहीं हुआ है। यानी कि इस पेशेंट में इंसुलिन का प्रोडक्शन हैम्पर्ड है, यानी कि इस पेशेंट में इंसुलिन नहीं बन रहा है। देखो बेटा ध्यान से सुनो, इंसुलिन का काम क्या होता है, एक्सेस ब्लड को, एक्सेस शुगर को डाइजेस्ट करना। लेकिन अगर आपके ब्लड में ज्यादा शुगर दिखाई दे रही है तो इसका मतलब इंसुलिन नहीं बन रहा है, या तो इंसुलिन काम बराबर से नहीं कर रहा है। तो जब आप ब्लड टेस्ट करते हो या यूरिन टेस्ट करते हो और आपको नॉर्मल लेवल से ज्यादा ब्लड शुगर देखने को मिलता है, इसका मतलब this person can suffer from diabetes, और इसका मतलब इस पर्सन का भी किडनी जो है आगे जाके फ्यूचर में डैमेज होने वाला है। तो पेशेंट ए और पेशेंट बी, ये दोनों पेशेंट्स का कंक्लूजन हम क्या निकाल सकते हैं, दे बोथ आर अनहेल्दी। क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं हम इधर पे, They both are unhealthy. ये इधर तक आपको समझ में आया? पक्का? आगे बढ़े। ऑल राइट, ओके। तो अब आगे देखो, आगे क्या बताया गया है हमें। हमने दो रिपोर्ट्स निकाले पेशेंट के और दोनों रिपोर्ट्स में हमको किडनी में मैल फंक्शनिंग देखने को मिला। तो अब यहाँ पर देखते हैं प्लाज्मा क्रिएटिनिन के बारे में क्या बताया गया है। तो मैंने आपको क्या बोला, क्रिएटिनिन मतलब क्या होता है? प्लाज्मा क्रिएटिनिन यानी कि ब्लड में जो क्रिएटिनिन देखने को मिलता है, it is produced from catabolism of creatinine phosphate. Catabolism मतलब क्या होता है बेटा? ब्रेकडाउन करना, यानी कि डाइजेशन करना, which is produced during skeletal muscle contraction. यानी कि जब हमारे बॉडी के स्केलेटल मसल्स कॉन्ट्रैक्शन करते हैं, एक्सेस स्ट्रीनस एक्सरसाइज करते हैं, तो उस टाइम पे, उस टाइम पे जो अमीनो एसिड और एटीपी ब्रेकडाउन होता है, उसी टाइम पे आपका ये क्रिएटिनिन फॉस्फेट प्रोड्यूस होता है और ये एक्सेस क्रिएटिनिन फॉस्फेट ब्रेकडाउन करके आपको प्लाज्मा क्रिएटिनिन मिलता है। देखो नॉर्मल अमाउंट क्रिएटिनिन का कितना होना चाहिए? 0.6 टू 1.2। इतना क्रिएटिनिन अगर प्रेजेंट रहेगा तो it is healthy and it is normal for the blood. लेकिन अगर 1.2 से ज्यादा लेवल बढ़ गया तो इसका मतलब आपका किडनी जो है वो प्रॉपर फिल्ट्रेशन नहीं कर रहा है। जब आप चाय छानते हो तो चाय छानने के टाइम पे हम क्या चीज ध्यान देते हैं कि चाय में चाय पत्ती नहीं जानी चाहिए। अगर छन्नी में आपका ये जो छन्नी होता है, आपका ये जो सीव होता है, अगर इसमें होल है तो आपका चाय पत्ती भी चाय में चला जाएगा, यानी कि आपका ये स्ट्रेनर बराबर काम नहीं कर रहा है। ठीक उसी तरीके से हमारे ब्लड में भी अनवांटेड चीज कभी रहनी नहीं चाहिए। अगर ब्लड में अनवांटेड चीज देखने मिल रही है यानी कि किडनी जो है वो प्रॉपर काम नहीं कर रहा है। It provides ready source of high energy phosphate. Creatinine phosphate बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से जो फॉस्फेट हमको मिलता है ये फॉस्फेट हम डायरेक्ट एटीपी प्रोडक्शन के लिए यूज करते हैं और एटीपी का तो बहुत यूजेस है। एटीपी से जो है हीट रिलीज, रिलीज होती है, उस हीट से हम एनर्जी मिलती है। तो normally blood creatinine levels remain steady. तो नॉर्मल लेवल पे अगर देखेंगे तो ब्लड के अंदर क्रिएटिनिन का लेवल 0.6 से 1.2 मिलीग्राम्स पर डेसीलीटर होना चाहिए, because the rate of production matches its excretion in urine. मतलब क्या बोला गया है, जितना क्रिएटिनिन बन रहा है उतना ही क्रिएटिनिन आपके ब्लड से एक्सक्रीट भी हो रहा है, तो लेवल बैलेंस हो जाता है। प्रॉब्लम कब होती है, level above normal is an indication of poor renal function. तो अगर आपको नॉर्मल लेवल से ज्यादा क्रिएटिनिन ब्लड में देखने को मिला तो उसको हम बोलते हैं poor kidney function. Renal word का मतलब क्या होता है, किडनी, यानी कि आपका किडनी प्रॉपर फंक्शन नहीं कर रहा है। ठीक है, अब आगे देखो क्या बताया गया है। Excretory organs play very important role in maintenance of constant internal environment of the body called homeostasis. हमारे जो एक्सक्रीटरी सिस्टम होता है बेटा, हमारा जो एक्सक्रीटरी ऑर्गन होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है टू मेंटेन होम्योस्टेसिस। होम्योस्टेसिस मतलब क्या होता है, temperature and pH of the body. Temperature and pH, देखो याद रखो आप।
Osmoregulation ये एक अलग वर्ड है। Osmoregulation मतलब क्या होता है? वाटर और सॉल्ट का बैलेंस बना के रखना। Osmoregulation यानी कि वाटर और सॉल्ट का बैलेंस बनाना। और होमियोस्टेसिस मतलब क्या होता है? बॉडी का टेम्परेचर और पीएच का बैलेंस बनाना। आपके वाटर के वजह से आपका बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन रहता है और सॉल्ट के वजह से बॉडी का पीएच। तो बेसिकली Osmoregulation के मदद से हम होमियोस्टेसिस मेंटेन कर सकते हैं। और Osmoregulation करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होती है? Excretory ऑर्गन की, यानी कि किडनी की। तो Excretory ऑर्गन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं होमियोस्टेसिस मेंटेन करने में। इट रिक्वायर्स Osmoregulation. मैंने अब भी आपको बोला होमियोस्टेसिस मेंटेन करना है तो Osmoregulation चाहिए। The process of controlling solute concentration and water balance. So Osmoregulation मतलब क्या होता है? सॉल्ट एंड वाटर का balance. It can be rightly said that composition of blood and internal environment is determined not by what mouth ingest but by what excretory organs retain. मतलब देखो ये क्या बोला गया है, इस लाइन का मतलब समझो, इधर से क्या बोला गया है। आपको कैसे पता चलेगा कि कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हेल्दी है या नहीं है? कैसे पता चलता है? वो ऑर्गेनिज्म क्या खा रहा है उससे पता नहीं चलता है, उसका excretion क्या हो रहा है उससे पता चलता है। मतलब किसी भी पर्सन का हेल्थ चेकअप जब आप करने जाते हो तो आप उस पर्सन का यूरिन सैंपल टेस्ट करते हो, पॉटी सैंपल टेस्ट करते हो, ब्लड टेस्ट करते हो, क्योंकि आप कोई भी चीज जब खाते हो तो खाने के बाद आपका फूड डाइजेस्ट होता है और डाइजेस्ट होने के बाद उसमें से कुछ चीजें एब्जॉर्ब होती है, एसिमिलेट होती है। ह्यूमन न्यूट्रिशन में पढ़ा था ना हमने, तो एब्जॉर्प्शन एसिमिलेशन होने के बाद आपको पता चलता है कि आपने जो चीज खाई वो आपके लिए हेल्दी थी या नहीं थी। तो it can be rightly said कि जो आपके ब्लड का कॉम्पोजिशन होता है, मतलब आपके ब्लड में कितना प्रोटीन, कितना अमीनो एसिड, कितना शुगर, कितना चीज रहेगा, ये किसके ऊपर डिपेंड करता है? आप जो खाते हो उसके ऊपर डिपेंड नहीं करता है, आपका आपका बॉडी क्या एब्जॉर्ब कर रहा है उसके ऊपर डिपेंड कर रहा है। मतलब समझो अगर मैं तुमको भर भर के दिन में चार घंटा बायो पढ़ाऊं, लेकिन उसमें से तुमको सिर्फ आधे घंटे का ही टॉपिक समझ में आएगा, तो मैंने कितना पढ़ाया वो मैटर करेगा या तुमने कितना समझा वो मैटर करेगा? आप मुझे बताओ। ऑब्वियसली तुमको कितना समझ में आया वो मैटर करेगा। तो आप क्या खाते हो उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि आपकी बॉडी क्या एब्जॉर्ब कर रही है, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या खाते हो वो तो इंपॉर्टेंट है ही, मैं कुछ भी कचरा पढ़ाऊंगी तो आपको वैसे भी नहीं समझेगा। तो एक तो मतलब मेरा पढ़ाना वो भी इंपॉर्टेंट है, प्लस आपको कितना समझ में आ रहा है वो भी इंपॉर्टेंट है। तो आप क्या खा रहे हो वो इंपॉर्टेंट है, लेकिन उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपकी बॉडी कितना एब्जॉर्ब कर रही है।
तो मरीन बर्ड्स का अगर हम एग्जाम्पल लें, marine birds like albatross, they spend their life on the sea. जो मरीन बर्ड्स होते हैं, आप लोगों ने देखा होगा कभी सीगल्स, सीगल्स को आपने देखा होगा, ये अपनी पूरी लाइफ व्हाइट कलर के होते हैं। मतलब देखो ऐसा कुछ आपको पिक्चर देखने को मिलेगा, व्हाइट कलर के बर्ड्स होते हैं, ये अपनी पूरी की पूरी लाइफ पानी में ही निकाल देते हैं, समुंदर में ही निकाल देते हैं। दैट मीन्स, इसका मतलब क्या है कि they drink salty water all the time, that means the water they drink is salty. अब इमेजिन करो समुंदर में यानी कि इतना खारा पानी रहता है, तो वो अपना Osmoregulation कैसे मैनेज करते होंगे? How do they manage osmoregulation then? Yes, उनके पास भी एक स्पेशल ग्लैंड होता है। तो they have a very special gland. ये देखो हमारे जो एल्बेट्रोस होते हैं, they have special glands called salt glands near nostrils. इनके नाक के पास एक स्पेशल ग्लैंड प्रेजेंट होता है जिनको हम बोलते हैं सॉल्ट ग्लैंड्स। वो सॉल्ट ग्लैंड क्या करते हैं? दीज आर केपेबल, ये देखो इधर पे क्या दिया है, these are capable of secreting salt by active transport and help to manage osmotic balance. तो मतलब जितना भी खारा पानी इन्होंने पिया, उस खारे पानी में जितना भी एक्सेस सॉल्ट होगा वो पूरा का पूरा एक्सेस सॉल्ट इवेपोरेट हो जाएगा और इनके ब्लड में ऑस्मोटिक बैलेंस मेंटेन रहेगा। Yes, you got it right. Many marine organisms like sea turtle and marine iguanas also have such salt excreting glands. मतलब बहुत सारे एनिमल्स जो खारे पानी में रहते हैं, समुद्र में रहते हैं, उन एनिमल्स के पास ये ऐसे स्पेशल सॉल्ट ग्लैंड्स होते हैं जो अपने ब्लड का यानी कि उस एनिमल के बॉडी का Osmoregulation मेंटेन करने में हेल्प करते हैं। इधर तक समझा सबको? आराम से शांति से देखो, कोई टॉपिक नहीं समझ रहा है तो फिर से पीछे जाके देखो। ओके, आगे बढ़ते हैं। Animals can either be isoosmotic to the surrounding और they control internal environment independent of external environment. मतलब देखो इधर पे क्या बोला गया है, हमको दो टाइप के एनिमल्स देखने को मिलते हैं। या तो वो एनिमल आइसोऑस्मोटिक होगा। आइसोऑस्मोटिक मतलब क्या होता है, बाहर के ब्लड का सॉल्ट लेवल और खुद के बॉडी का सॉल्ट लेवल सेम कर लेना। मतलब अगर मैं समुंदर में जा रही हूँ तो समुंदर का पानी पूरा खारा है तो मेरा ब्लड भी खारा हो जाना चाहिए, यानी अपने आप को एनवायरमेंट के हिसाब से तुरंत चेंज कर लेना, अपने इंटरनल एनवायरमेंट को एक्सटर्नल एनवायरमेंट के हिसाब से तुरंत चेंज कर लेना। तो ऐसे एनिमल्स को हम बोलते हैं ऑस्मो कन्फर्मर्स। और दूसरे टाइप के एनिमल्स होते हैं जिनको हम बोलते हैं ऑस्मो रेगुलेटर्स। ऑस्मो रेगुलेटर्स क्या करते हैं, वो अपना इंटरनल एनवायरमेंट को कंट्रोल करके रखते हैं, बाहर कितना भी मौसम बदले अंदर का एनवायरमेंट चेंज नहीं होना चाहिए, उसको बोलते हैं ऑस्मो रेगुलेटर। तो देखो दो टाइप के एनिमल्स देखने को मिलते हैं, एक होते हैं ऑस्मो कन्फर्मर, एक होते हैं ऑस्मो रेगुलेटर। ऑस्मो कन्फर्मर्स मतलब जो अपना एनवायरमेंट बाहर के एनवायरमेंट के साथ चेंज कर लेंगे, और ऑस्मो रेगुलेटर जो इंटरनल एनवायरमेंट कांस्टेंट रखेंगे।
Marine organisms they are mostly osmoconformers. तो जो मरीन एनिमल्स होते हैं जो समुद्र में रहते हैं वो ज्यादातर ऑस्मो कन्फर्मर टाइप्स के होते हैं, यानी वो अपने एनवायरनमेंट के हिसाब से अपना ब्लड का सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन चेंज कर लेते हैं, because their body fluids and external environment are osmotic in nature, क्योंकि इनका बॉडी का फ्लूइड और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट का फ्लूइड दोनों का सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन सेम है। आइसो ऑस्मोटिक म्हणजे काय? आइसो मतलब सेम और ऑस्मोटिक यानी कि सॉल्ट लेवल। तो बाहर बॉडी के बाहर भी उतना ही सॉल्ट है पानी में, मतलब ये देखो ये समुद्र है, इसमें भी हाई सॉल्ट है और इस सॉल्ट में जो फिश तैर रही है, जो भी एनिमल है, इसके ब्लड में भी हाई सॉल्ट है, तो दोनों में सेम सॉल्ट का कॉन्सेंट्रेशन है, तो ऐसे एनिमल्स को हम ऑस्मो कन्फर्मर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ऑस्मो कन्फर्मर, यानी same solute level. Fresh water forms, fresh water यानी मीठे पानी में जो ऑर्गेनिजम्स रहते हैं, जैसे नदी में, ओके, तो fresh water forms and terrestrial organisms are osmoregulators. तो फ्रेश वाटर एनिमल ज्यादातर कैसे होते हैं? ऑस्मोरेगुलेटर टाइप्स के होते हैं। कैसे होते हैं बेटा? ऑस्मोरेगुलेटर टाइप्स के होते हैं, यानी जो अपना इंटरनल एनवायरनमेंट कांस्टेंट रखते हैं, बाहर का एनवायरनमेंट कितना भी चेंज होने दो। जैसे हम ह्यूमंस, हम जल्दी अपना इंटरनल एनवायरनमेंट चेंज नहीं करते हैं, हम वार्म ब्लडेड एनिमल्स हैं, हम अपना इंटरनल एनवायरनमेंट कांस्टेंट रखते हैं। आगे देखो क्या बताया गया है, चाहे कोई भी ऑर्गेनिज्म कन्फर्मर हो या रेगुलेटर हो, वेदर द कन्फर्मर और regulator, most organisms can tolerate only a narrow range of salt concentration. कोई भी ऑर्गेनिज्म कैसे भी टाइप का हो, कन्फर्मर टाइप का हो या रेगुलेटर टाइप का हो, वो एक पर्टिकुलर रेंज तक ही सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन एब्जॉर्ब कर सकते हैं। तो जो ऑर्गेनिज्म कम सॉल्ट एब्जॉर्ब कर सकते हैं या कम सॉल्ट में सर्वाइव करते हैं, देखो समझो अभी मैं अगर आपको बोलूं कि आप पानी के नीचे चले जाओ, आप पानी के नीचे अपने नाक को डुबा दो, तो कुछ कुछ ह्यूमंस सिर्फ दो मिनट तक पानी के नीचे रहेंगे सांस रोक के, कुछ ह्यूमंस पांच पांच मिनट तक रहते हैं, कुछ ह्यूमंस दस दस मिनट तक रह सकते हैं। तो हर एक ऑर्गेनिज्म का कैपेसिटी अलग अलग होता है। तो कुछ ऑर्गेनिजम्स जो नैरो रेंज यानी कि कम सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन में सर्वाइव करते हैं, उन एनिमल्स को हम बोलते हैं स्टीनोहलाइन ऑर्गेनिजम्स। क्या बोलते हैं उनको हम? स्टीनोहलाइन ऑर्गेनिजम्स। स्टीनो मतलब नैरो रेंज यानी कम सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन में सर्वाइव करना। और कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जो कितना भी सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन आ जाए मज्जे में रहेंगे, तो उन एनिमल्स को हम बोलते हैं, अ, यूरीहलाइन, यानी कि वाइड रेंज ऑफ कॉन्सेंट्रेशन। कितना भी सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन बदलो उनको कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। तो those who are capable of handling wide changes in the salinity, wide यानी कि large changes in the salt concentration, ऐसे एनिमल्स को हम बोलते हैं euryhaline animals. For example barnacles, clams, ये सारे आपके एक्वेटिक एनिमल्स हैं। ओके, ऑल राइट, अब आगे देखो क्या बताया। ये स्टीनोहलाइन और यूरीहलाइन, ये वर्ड याद रखो आप। स्टीनो मतलब कम लेवल में सर्वाइव करना और यूरी मतलब ब्रॉड रेंज में सर्वाइव करना। Unicellular forms have contractile vacuoles which collect and discharge waste product outside the cell. देखो अभी इधर Excretory सिस्टम के बारे में हमको बताया जा रहा है। जो आपके यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं, सिंगल सेल जैसे अमीबा वगैरह, तो उन एनिमल्स में हमको क्या देखने को मिलता है, वैक्यूल देखने को मिलता है। ये वैक्यूल का काम क्या होता है, पूरे बॉडी से कचरा कलेक्ट करना और इस कचरे को बाहर फेंक देना, बॉडी के बाहर फेंक देना। So discharge waste outside the cell. Excretion in sponges takes place by diffusion. Sponges जो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनमें हमको क्या देखने को मिलता है, ऐसे स्पेशल ऑस्टिया प्रेजेंट होते हैं। स्पॉन्जेस में क्या प्रेजेंट होते हैं, स्पेशल ऑस्टिया प्रेजेंट होते हैं, और वो अपने ऑस्टिया की मदद से या छोटे-छोटे होल्स की मदद से, स्पॉन्जेस में ना ऐसे छोटे-छोटे होल्स प्रेजेंट रहते हैं, तो ये पोर्स की मदद से अपने बॉडी का वेस्ट बाहर एक्सक्रीट कर देते हैं। तो excretion in sponges takes place by diffusion of waste material in water which is discharge through osculum. मतलब इनके ओपनिंग में, इनके माउथ के पास ऐसे ऑस्क्यूलम, ऐसे छोटा-छोटा एंटीना जैसे ओपनिंग प्रेजेंट रहता है, जैसे नल रहता है ना वैसे, इधर से ये अपना कचरा बाहर फेंक देते हैं। ये स्पॉन्जेस में देखा जाता है। Sponges are aquatic animals which are undeveloped animals. Okay, ये हो गया यूनिसेलुलर और स्पॉन्जेस के बारे में। फिर बात आती है ट्रू ऑर्गेनिजम्स की, यानी थोड़े बड़े ऑर्गेनिजम्स की। तो true organs of excretion are found in those animals that show bilateral symmetry. Jin animals में हमको बायलेटरल सिमेट्री देखने को मिलती है, जैसे कि आपके वर्म्स हो गए, मतलब लेफ्ट साइड राइट साइड ऐसे बॉडी का डिवीजन देखने को मिलता है, उन ऑर्गेनिजम्स में हमको ट्रू ऑर्गन देखने मिलते हैं। जैसे हमारे बॉडी में किडनी है, किडनी हमारे बॉडी का excretion करने का काम करता है, वैसे ही हर एक ऑर्गेनिज्म के पास एक पर्टिकुलर ऑर्गन होता है। Most common type is simple और branching tube that opens to exterior through pores called nephridiopores. देखो हम ना लो ऑर्गेनिज्म से हाई ऑर्गेनिज्म के पास जा रहे हैं। हम सबसे पहले छोटे ऑर्गेनिज्म की बात कर रहे हैं, फिर धीरे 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 हम ह्यूमंस तक आएँगे। तो लो ऑर्गेनिजम्स में हमको क्या देखने को मिलता है, छोटे छोटे पोर्स देखने को मिलते हैं, ऐसे छोटे छोटे सिंपल पोर्स देखने को मिलते हैं जिनको हम बोलते हैं नेफ्रिडियोपोर्स। देखो आपको दो टाइप का नेफ्रिडिया देखने को मिलेगा, एक होता है प्रोटोनेफ्रिडिया और एक होता है मेटानेफ्रिडिया। पहले प्रोटोनेफ्रिडिया बताती हूँ मैं। नेफ्रिडिया मतलब क्या होता है, दीज आर नेटवर्क यानी कि chain of dead end tubes called flame cells. देखो ये आपका एक फ्लैट सेल है, ये आपका प्लेटी हेलमिन्थस है, फ्लैट सेल प्लेनेरिया, इसका एग्जाम्पल क्या आएगा, प्लेनेरिया, ठीक है। ये आपका एक प्लेटी हेलमिन्थस है, ये फ्लैट वर्म्स होते हैं, इनके बॉडी में कैविटी नहीं होती, ये ऐसे चपटे वर्म्स होते हैं। तो these are found mostly in animals that lack body cavity. For example Platyhelminthes, ये फ्लैट वर्म्स है। इन फ्लैट वर्म्स के पास ऐसे ना आपको ऐसे देखो ये ब्रांच जैसा ऐसा ट्यूब देखने को मिलेगा, मतलब बहुत सारे बंडल्स देखने को मिलेंगे। आप जब इसको जूम करके देखोगे तो आपको इधर पे ऐसे छोटे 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 फ्लेम सेल्स देखने को मिलेंगे। ये देखो ऐसे छोटे छोटे ब्रांचेस आपको देखने को मिलेंगे और इन ब्रांचेस के अंदर आपको ये फ्लेम सेल देखने को मिलेगा। ये फ्लेम सेल पूरा वेस्ट कलेक्ट करता है और वेस्ट कलेक्ट करके ये पोर की मदद से बाहर निकाल देता है। तो इस पोर को हम बोलते हैं Excretory पोर। तो protonephridia are also found in rotifers, some Annelida and amphioxus. मतलब अलग अलग एग्जाम्पल दिया है आपको। देखो मैं आपको क्या बोलने की कोशिश कर रही हूँ, हम डेवलप्ड एनिमल्स हैं, हमारे पास किडनी है, हमारे पास एनस है अपने बॉडी का वेस्ट निकालने के लिए, लेकिन ये इतने छोटे छोटे लिविंग ऑर्गेनिजम्स है, इनका वेस्ट कैसे निकलेगा? तो इनके पास ऐसे छोटे छोटे फाइबर्स होते हैं, छोटे छोटे नेटवर्क जैसे ट्यूब्स होती हैं जिनको हम बोलते हैं डेड एंड ट्यूब्स, और इन डेड एंड ट्यूब्स के पास ऐसे फ्लेम सेल्स होते हैं। ये फ्लेम सेल्स पूरा वेस्ट कलेक्ट करते हैं और फिर इसको एक्सक्रीट करते हैं। ओके, ऑलराइट, तो ये था आपका प्रोटोनेफ्रिडिया। प्रोटो यानी कि अनडेवलप्ड ऑर्गेनिज्म का नेफ्रिडिया यानी Excretory ऑर्गन। ये देखो, ये एग्जाम्पल भी आपके टेक्स्ट बुक में दिया गया है। ऐसा फ्लैट वर्म है, इसका ये जो आपको Excretory कैनाल देखने को मिल रहा है, इस Excretory कैनाल से आपका पूरा का पूरा वेस्ट फ्लेम सेल में आता है और फ्लेम सेल से वो बॉडी के बाहर एक्सक्रीट आउट हो जाता है। ओके, फिर बात आती है मेटानेफ्रिडिया की। सो मेटानेफ्रिडिया में हमको क्या देखने को मिलता है? These are unbranched coiled tubes that connect to body cavity through funnel-like structures called nephrostomes. क्या बोला गया है हमको इधर पे? ये आपके, ये देखो, ये ना वर्म्स में, ये बॉडी कैविटी वाले वर्म्स में देखने मिलते हैं, मतलब ऐसे मोटे वर्म्स में जिनकी बॉडी में आपको खोखली कैविटी, देखो फ्लैट वर्म मतलब चपटा वर्म जिसके अंदर कोई कैविटी नहीं है, और बॉडी कैविटी वाले वर्म्स मतलब ऐसे वर्म्स जिनके अंदर आपको ऐसे स्पेस दिखाई देगा। तो जिन वर्म्स के अंदर बॉडी कैविटी होती है उनके पास ऐसे अंदर फनल जैसा स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। तो they contain funnel like structure called nephrostome. ये देखो, ये आपका नेफ्रोस्टोम है। तो नेफ्रोस्टोम में क्या होगा, नेफ्रोस्टोम का जो कैविटी है, नेफ्रोस्टोम का जो कैविटी है, उस कैविटी में आपका पूरा का पूरा वर्म का जो फूड का फिल्टर है वो फिल्ट्रेट जमा होगा। फिल्ट्रेट जमा होने के बाद वो फिल्ट्रेट किधर पे जाएगा? The body fluid enters the nephridium through nephrostome and it gets discharged through nephridiopore. देखो इधर स्टेप बाय स्टेप आपको बताया गया है। पहले नेफ्रोस्टोम में कचरा फिल्टर होता है, फिर फिल्टर होके वो आपके मेटानेफ्रिडिया ट्यूब्यूल्स के पास जाता है, यानी कि ये जो बीच का बंडल दिखाई दे रहा है आपको, ये देखो मेटानेफ्रिडिया का टेबल, ये बहुत ब्यूटीफुल डायग्राम है, ध्यान से देखो। ये फर्स्ट स्टेज है, पूरा खाना फिल्टर होगा, फिल्टर होने के बाद ये जाएगा आपके मेटानेफ्रिडिया के ट्यूब्यूल्स में, बीच बीच में, और फिर मेटानेफ्रिडिया ट्यूब्यूल्स से पूरा वेस्ट एक्सक्रीट आउट होने के बाद, मतलब ये देखो ये नेफ्रोस्टोम है, नेफ्रोस्टोम से फूड आया, एब्जॉर्ब हुआ, नेफ्रिडिया ट्यूब्यूल्स में गया, इधर से पूरा Excretory वेस्ट आया और फिर फाइनली ये निकल जाएगा पोर से बाहर। तो this is first stage, this is second stage and this is third stage. मतलब इधर पे आपका पूरा फूड एब्जॉर्ब होता है, फिर इधर से मेटानेफ्रिडिया ट्यूब्यूल में फिल्टर होता है और फिल्टर होने के बाद मेटानेफ्रिडियो पोर से बाहर हो जाता है। तो this is observed in animals like earthworms. तो ये है आपका मेटानेफ्रिडिया कैसे काम करता है। Okay, in most of the insect excretion takes place by set of blind end tubules called Malpighian tubules. बहुत सारे इंसेक्ट में हमको ऐसे ब्लाइंड एंड ट्यूब्यूल्स देखने को मिलते हैं। ये देखो, ऐसे माल्फीजियन ट्यूब्यूल्स देखने को मिलते हैं जिसका एक एंड ओपन होता है और दूसरा एंड क्लोज होता है। एक साइड का एंड खुला है और दूसरा एंड बंद है, मतलब ऐसा ये ओपन है और ये क्लोज है, तो इसको हम बोलते हैं ब्लाइंड एंड। ब्लाइंड एंड यानी कि एक ही एंड ओपन है। Okay, crustaceans have green gland as excretory organs. आपको इधर पे सबका सिर्फ एग्जाम्पल बताया है। क्रस्टेशियन ऑर्गेनिजम्स में ग्रीन ग्लैंड्स होता है जो excretion करता है। एकाइनोडर्माटा एनिमल्स के पास कोई स्पेशल ऑर्गन नहीं है। वेस्ट मटेरियल्स जो है वो डायरेक्टली वाटर में डिफ्यूज हो जाएगा और बाहर आ जाएगा। So waste materials directly diffuse in water and excreted through the tube feet. And mammalian kidneys, यानी कि ह्यूमंस की बात हो रही है, तो ह्यूमंस के पास जो किडनीज होते हैं they are a collection of functional units called nephron. हमारा किडनी किससे बनता है? नेफ्रॉन से बनता है। ऐसा कुछ स्ट्रक्चर आप पढ़ने वाले हो नेफ्रॉन का, याद आ रहा है? आपने टेंथ स्टैंडर्ड में भी पढ़ा था, यस। तो हमारी किडनी नेफ्रॉन से बनती है which are well design to extract metabolic waste. तो हमारी किडनी जो नेफ्रॉन से बनी है ये सबसे हाईली एडवांस्ड Excretory सिस्टम है जो हमारी बॉडी का सारा वेस्ट एक्सक्रीट करने में हेल्प करेगी। तो इस पैराग्राफ से आपको सब एग्जाम्पल याद रखना है। Metanephridia earthworm, protonephridia platyhelminthes, okay, फिर एल्बेट्रोस के पास सॉल्ट ग्लैंड होते हैं। तो ये सारे एग्जाम्पल्स आपको याद रखना है। फिर ये पैराग्राफ में भी इंसेक्ट के पास ब्लाइंड एंड ट्यूब्स होता है, क्रस्टेशियन के पास ग्रीन ग्लैंड्स होते हैं, एकाइनोडर्माटा सीधा डिफ्यूजन करते हैं और ह्यूमंस के पास किडनी होती है जो नेफ्रॉन से बनती है। तो आई होप आपको ये सेशन समझ में आया होगा। मैंने पूरा डिटेल में एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। अब तक अगर आपने चैनल को शेयर नहीं किया है तो फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दो, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना और अगर आप चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है। हमने अपने टेलीग्राम ग्रुप पर, हमने अपने टेलीग्राम ग्रुप पर ऑलरेडी क्लास इलेवेंथ और क्लास ट्वेल्थ का बायो एंड फिजिक्स का, ध्यान से सुनो, बायो एंड फिजिक्स का होल सिलेबस, होल सिलेबस का टारगेट का पीडीएफ नोट्स, टारगेट का सारे चैप्टर्स के टारगेट के पीडीएफ नोट्स की सॉफ्ट कॉपी प्रोवाइड कर दी है बायो और फिजिक्स की। कुछ ही दिनों में हम आपको मैथ्स और केमिस्ट्री की भी देने वाले हैं। तो अगर आपने अब तक हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो फटाफट से जाओ, डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया है, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करो और नोट्स का फायदा उठाओ। जितना हो सके उतना अपने फ्रेंड्स के साथ चैनल को शेयर करो, क्योंकि उनको फ्री में नोट्स भी मिल जाएँगे, फ्री में बेस्ट लेक्चर्स भी मिल जाएँगे, पैसा वेस्ट नहीं होगा और एजुकेशन भी हो जाएगी। तो हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि हम अपने प्यारे महाराष्ट्र के बच्चों के लिए जितना हो सके उतना क्वालिटी कंटेंट दे सके।
आप लोग बस बने रहिए चैनल के साथ, अपना प्यार इसी तरीके से दिखाते रहिए और हम आपके लिए मेहनत करते रहेंगे। मिलते हैं जल्दी, bye bye, see you soon, take care, see you soon.